तो इस तरीके से आपने इसे मिलाना है और मिलाते हैं अंकल, फिर ये बस डन है। तो चलिए अंकल को मिलाने देते हैं फिर।
पहले हाफ फ्राई निकाला जाएगा, फिर फुल फ्राई।
ठीक है, पहले हाफ फ्राई निकाला जाएगा फिर फुल फ्राई।
फुल, ये देखो फुल फ्राई।
ये देखो भाई, ये हो गया आपका फुल फ्राई। अब ये खाने के लिए रेडी है भैया।
हाँ जी।
Hey guys, welcome back to YNM Foodie. तो आज हम सीखने वाले हैं bread pakoda, वो भी हलवाई की दुकान से, क्योंकि यार घर पे बनाते हैं ना वैसा टेस्ट नहीं आ पाता और वैसा वो बन नहीं पाता जैसे हम हलवाई की दुकान में खाते हैं। कहाँ पे मैं आ रखा हूँ? मैं आ रखा हूँ विक्रम स्वीट्स में, जो कि है 40 साल पुरानी शॉप। यहाँ पे आपको हर आइटम मिलेगा जो हलवाई की दुकान पे होता है। लोकेशन मैं आपको बताया तो ये है चाणक्यपुरी, सामने है गुजरात भवन, अपोजिट अशोका होटल, उसी के सामने ये शॉप है। आपको कोई भी कैटरिंग का इनसे काम होगा, नीचे नंबर दे रखा है, आप इनको कॉल कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे इसका बेसन घोल रहे हैं। ये 10 ग्राम डाली है अजवाइन, यानी कि होगा ये 1 चम्मच।
और करीबन 50 ग्राम नमक
50 ग्राम नमक, यानी कि 2 बड़े चम्मच नमक।
2 kg के बेसन के लिए डाला जा रहा है।
2 किलो बेसन के हिसाब से चल रहा है ये। ठीक है।
और ये 10 ग्राम ही सोडा,
सोडा भी मतलब ये आपका होगा आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा।
और लगभग 1 किलो पानी पहले डाला जाएगा।
1 लीटर पानी पहले डाला जाएगा, ये चीज़ सीख लो, और क्योंकि हम अलग तरीके से बनाते हैं।
और ये है 2 किलो बेसन बारीक।
यह है बारीक बेसन 2 किलो।
हाँ जी,
तो 2 किलो बेसन के हिसाब से चल रहा है सब कुछ। अपना मेजरमेंट आप देख लेना, घर पे अगर आप कम बना रहे हो तो उस हिसाब से आप देख लेना। अभी इसमें पानी सिर्फ 1 लीटर भी पड़ेगा।
ये हिसाब से डाला जाएगा, जैसे जैसे ये घुलता जाएगा वैसे वैसे डलता जाएगा।
ठीक है, तो भैया को घोलने देते हैं और लास्ट में मैं इसमें दिखाऊंगा आपको इसका बैटर कैसे रखना है, कितना पतला रखना है, कितना मोटा, जैसा भी होगा आपको दिखाएंगे। तो चलिए भैया को करने देते हैं। भैया इसमें अभी कुछ मसाले कुछ पड़ेंगे,
अभी हल्का सा पानी लगेगा और कुछ नहीं लगेगा।
बस पानी लगेगा ना?
हाँ जी,
ठीक है, तो भैया को थोड़ा थोड़ा भैया इसमें पानी डालते रहेंगे, फिर लास्ट में इसकी आपको शक्ल दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपने बैटर आप मतलब इसका रखना है ब्रेड पकौड़ों का।
हल्का हल्का पानी लगाएंगे ना तो उससे क्या है, गांठ अपने आप ख़त्म हो जाएगी।
ठीक है, हल्का हल्का करके धीरे धीरे करके आप पानी डाल के इसकी गांठें ख़त्म करना।
हाँ जी,
तो यहाँ पे देख लो, इस तरीके का होना चाहिए, इस तरीके का, जैसे हमने जलेबी का बैटर आपको दिखाया था ना, उसी तरीके का रखना ना भैया।
हाँ, हल्का सा पतला होना चाहिए ये।
हल्का सा पतला होना चाहिए। आप इससे भी थोड़ा सा पतला रख सकते हो, जैसे मतलब ब्रेड पकौड़े की बाहर की परत होती है ना, जिस हिसाब से रखनी है, ज़्यादा गाढ़ा रखोगे तो मोटी बनेगी, जितने पतला रखोगे तो पतली बनेगी।
हाँ जी, हाँ जी।
तो वो आप अपने हिसाब से आप देख सकते हो। तो इसको भैया छोड़ना भी अब ये रेडी है।
नहीं नहीं, हो गया, रेडी है ये।
चलिए फिर अब मसाला देखते हैं कैसे भुन रहे हैं। और भैया ने ऊपर से ऐसे थोड़ा सा इसमें पानी डाला है, कम से कम आधा गिलास, ताकि ये भैया पापड़ी ना हो, सूखे ना।
हाँ, सूखे ना।
जैसे कि आप थोड़ी देर के लिए छोड़ रहे हो उसको, जैसे जब तक ये मसाला इसका भुनेंगे आलू का, तो तब तक इसमें पापड़ी ना जमे, इसलिए आपको बेसन ऐसे घोलने के बाद थोड़ा सा इसमें पानी डाल देना ऊपर से, ताकि ये पापड़ी ना बने। तो यहाँ पे देख लो, ये है 5 किलो उबले आलू, इसको अंकल मैश कर रहे हैं। तो 5 किलो आलू के हिसाब से सीखेंगे सारा मसाला जो भी इसमें पड़ेगा। तो इस तरीके से मैश कर रहे हैं।
तो चलिए पहले मैश करने देते हैं, उसके बाद जब इसमें मसाले डालेंगे वो देखेंगे क्या क्या इसमें पड़ रहे हैं जिसकी वजह से इतना टेस्टी यहाँ पे bread pakoda होता है। तो यहाँ पे अब जो इसका मसाला है वो भुनने जा रहा है। 5 किलो आलू थे और तेल लिया है आधा किलो। तो मसाले देख लेते हैं क्या क्या इसमें पड़ने वाले हैं। अंकल जी हमें सिखा रहे हैं। अंकल जी नाम क्या आपका?
राम कुमार।
राम कुमार जी। अंकल जी, अंकल 65 ईयर्स के हैं और 50 साल से ये काम कर रहे हैं। ये डाला इसमें धनिया साबुत, ये है अराउंड 2 बड़ी मुट्ठी।
जीरा
जीरा
50 ग्राम
50 ग्राम, यानी कि आधी मुट्ठी।
को लाल करेंगे।
इसको लाल करने तक करना है अंकल, तो लाल करने तक इसे भुनना है। तो ये देख लो यहाँ पे ये लाल हो चुका है। अब देखते हैं इसमें मसाले जो मेन है वो क्या पड़ने वाले हैं। हल्दी ये होगा 3 बड़े चम्मच,
फिर लाल मिर्च,
लाल मिर्च ये भी वही 3 से 4 बड़े चम्मच। ये 5 किलो आलू के हिसाब से बन रहा है।
गरम मसाला,
गरम मसाला ये ज़्यादा जाएगा अंकल, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही है ना ये। ये 5 चम्मच होगा आपका।
गरम मसाला मटर 200 ग्राम,
मटर आप देख लो 200 ग्राम मटर, कसूरी मेथी भर के एक मुट्ठी।
200 ग्राम, कसूरी मेथी
और अब डालना है इसमें अपने आलू। तो हलवाई स्टाइल में सीख रहे हैं भाई, सीक्रेट रेसिपी होती है ये सब, ठीक है। तो वीडियो का भी लाइक कर दो, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दो। ऐसी हम वीडियो लाते रहते हैं हलवाइयों से, शॉप से, रेस्टोरेंट से, होटल से। तो अंकल इसका भुनना है, भुनना है अब अभी। अच्छा अभी नमक डाल रहे हैं अंकल जी। नमक जाएगा आपका
100 ग्राम,
100 ग्राम नमक है, 150 ग्राम, 100 से 150 ग्राम वो स्वाद अनुसार है, जैसा आपको सही लगता है।
150 ग्राम।
जाता है कहीं वीडियो देखता है।
तो ये हो गए मसाले। अब इसको भुनना है अच्छे से। कितने देर तक भुनेंगे अंकल?
भुन गया 10 मिनट।
10 मिनट तक भुनना है बस।
मिक्स करना आलू को।
अच्छा मिक्स करना है इन मसालों के साथ। वही 5 से 10 मिनट के अंदर ये बन के रेडी हो जाएगा। आपका टोटल टाइम हो गया इसको भुनने से, सब कुछ मिलाने से 5 से 10 मिनट। तो इस तरीके से आपने इसे मिलाना है और मिलाते हैं अंकल फिर ये बस डन है। तो चलिए अंकल को मिलाने देते हैं, फिर देखते हैं कैसे ये फिलिंग कर रहे हैं, कैसे पकाना है, तेल कैसे गर्म करना है। चलिए फिर ये अंकल ने ऊपर से डाला है धनिया पुदीना मिक्स।
तो अब ये रेडी है मसाला बनके। और चलिए अब देखते हैं फिलिंग कैसे करनी है, किस तरीके से गर्म करना है तेल, सब कुछ आगे आपको बताता हूँ। तो अब देख लो ब्रेड पकोड़े की फिलिंग कैसे करनी है। जो ये मसाला था अंकल ने हल्का सा पानी डाल के इसमें हल्का सा मिलाया, थोड़ा सा मुलायम करा इसको, थोड़ा सा ही पानी डाला है, ज़्यादा नहीं, ताकि चिपक जाए ये।
मुलायम किया, मुलायम किया ताकि चिपक जाए।
बस इस तरीके से भरना है। देखिए बस मेन काम है इसका जो मसाला होता है। मोस्टली लोग क्या करते हैं कि उबले में ही मसाले मिला के लगा के तल देते हैं, उससे क्या होता है थोड़ा अंदर से कच्चा पना सा रह जाता है, इसलिए आपको भुनना ज़रूरी है। तो बस इस तरीके से करना है। चलिए अंकल को करने देते हैं, फिर चलेंगे अपने बेसन के बैटर की तरफ और फिर कढ़ाई की तरफ। तो चलिए अब इसको बैटर में डालेंगे। और भैया तेल कैसा रखना है इसमें?
तेल फुल गर्म होना चाहिए।
फुल गर्म होना चाहिए, तेज़ गर्म। बस इस तरीके से निकालना और डालना है।
पहले हाफ फ्राई निकाला जाएगा, फिर फुल फ्राई।
ठीक है, पहले हाफ फ्राई निकाला जाएगा, फिर Full fry.
फुल। हाँ जी,
और हाफ फ्राई के लिए भैया कितने मिनट तक? बस ये हो गया।
बस हो गया जी।
तो यानी कि डालते ही आपको 10 से 20 सेकंड के अंदर आपने इसे हटा देना है, पलट के दोनों साइड से, यानी कि 20 से 30 सेकंड में ये आपका हाफ फ्राई हो जाएगा, आपने निकाल देना है।
पलट के।
उसके बाद आपने फिर एक साथ पकाना है इनको, और तेज़ गर्म, वो भी तेज़ आंच में।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है, तो ये होती है इसकी ट्रिक। हम लोग घर पे क्या करते हैं, मोस्टली एक बारी में सारा तल देते हैं। तो ये हो गया हाफ डन, इसको होने देते हैं, फिर जब ये सारा दोबारा डालेंगे फिर आपको दिखाता हूँ।
ये जो फुल फ्राई के लिए जा रहा है
तो लो भाई अब ये जा रहा है फुल फ्राई के लिए। तेल आपका वैसे ही रहेगा जैसे था, तेज़ गरम। तो इस तरीके से आपने इसको पकाना है। और यहाँ पे भैया सिखा रहे, भैया नाम क्या था मैं भूल गया आपका लास्ट टाइम।
अरुण कुमार।
अरुण कुमार भैया ने हमें जलेबी बनानी सिखाई थी, कचौड़ी सिखाई थी, और उसका कचौड़ी की सब्ज़ी सिखाई थी, तब भैया ने सिखाया था। तो यहाँ पे मिल के काम चलता है, आधा अंकल बना रहे हैं फिर आधा भैया करते हैं। तो भैया इसको कितनी देर और पकाना अभी?
बस हो गया जी, ये हो गया।
हो गया, फुल फ्राई हो गया।
हाँ, फुल फ्राई हो गया ये। हाँ जी, ये 1 से 2 मिनट।
तो कितने मिनट में हो गया ये पूरा? पहले तो आपने 2 मिनट में आपका bread pakoda बन के रेडी।
हाँ जी,
तो भाई 2 मिनट में आपका bread pakoda बन के रेडी है। पहले आपने 20 से 30 सेकंड इसको हाफ फ्राई करा था, उसके बाद बस 1 मिनट में ये बन के आपका डन है। ये देखो भाई, ये हो गया आपका फुल फ्राई।
ये देखो फुल फ्राई।
अब ये खाने के लिए रेडी है भैया।
हाँ जी।
तो भाई ये थी आज की रेसिपी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.